नमस्कार, कार्यक्रम जीवन शैली में आप सभी का स्वागत अभिनंदन। मैं हूं आपके साथ विश्वबन्धु पाण्डेय। दर्शकों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, इस कार्यक्रम में हम खास तौर से जीवन शैली से जुड़े हुए विषयों पर बातचीत करते हैं जो हमारी जीवन शैली, लाइफस्टाइल को प्रभावित करते हैं। इसके साथ ही हमारा प्रयास रहता है कि हम इसी लाइफस्टाइल, जीवन से जुड़े हुए विभिन्न आयामों के बारे में बात करें, स्पेसिफिक फील्ड्स के बारे में बात करें जो हमारे जीवन से जुड़े हुए हैं और इस कार्यक्रम से आपको एक मार्गदर्शन भी मिल सके। आज हम अपने इस कार्यक्रम में बेहद खास विषय रंगमंच और फिल्मों का महत्व विषय पर बातचीत करेंगे और इस विषय पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ, हमारे बीच actor, film maker, casting director अमान इक़बाल जी हमारे बीच उपस्थित हैं। आइए उनका स्वागत करते हैं। इकबाल जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है दूरदर्शन उत्तराखंड के स्टूडियो में।
बहुत बहुत धन्यवाद।
जैसा कि आज का हमारा कार्यक्रम जीवन शैली, इस कार्यक्रम के अंतर्गत हम रंगमंच और फिल्मों के महत्व पर बातचीत कर रहे हैं, तो सबसे पहले हम ये जानना चाहेंगे कि आपकी पृष्ठभूमि क्या है, पारिवारिक पृष्ठभूमि क्या है, शिक्षा दीक्षा आपकी कहाँ पर संपन्न हुई है?
मेरी पारिवारिक पृष्ठभूमि से पहली बात तो ये है कि कोई भी इस फील्ड में नहीं था और मेरा जन्म लखनऊ में हुआ।
जी।
उसके बाद प्रारंभिक शिक्षा दीक्षा वहीं हुई। फिर मैं कानपुर यूनिवर्सिटी पढ़ने गया, मतलब कॉलेज के बाद। तो मैं साइंस बैकग्राउंड से था, मगर वहाँ पे जाने के बाद मैंने बीएससी ऑनर्स ज्वाइन किया और तभी वहाँ पे कोर्स इंट्रोड्यूस हुआ था कि advance diploma in creative writings.
जी।
और छोटे मोटे स्केट्स और प्लेज स्कूल में हम लोग करते रहते थे। उसके बाद मैंने वो कोर्स ज्वाइन किया और ड्यूरिंग the मतलब at the last year of graduation मैं देहरादून आ गया मास्टर्स के लिए। तो वो थोड़ा कॉलेज और स्कूलिंग मेरी काफ़ी जल्दी हो गई थी, मतलब मैं 16 साल का था तब मैंने बारहवीं कर ली थी, उन्नीस साल में ग्रेजुएशन कर ली थी।
जी।
तो जब वो एकदम रंगमंच में घुसने की और सीखने की उम्र होती है, उस वक्त मैं उत्तराखंड आ गया। तो यहाँ पर एक पर्वतीय अभिरंग नाट्य संस्था हुआ करती थी, वो ज्वाइन करी। और एक हिमानी शिवपुरी जी की कोई वर्कशॉप होती थी, तो वहाँ पे उसके ऑडिशन हो रहे थे।
जी।
तो मुझे यहाँ पे कुछ मिल नहीं रहा था कि मैं कहाँ जाऊँ, कहाँ सीखूँ, तो मैं वहाँ गया। ये 2011 या 12 की बात होगी। तो वहाँ पे मुझे और लोग मिले, तो मैंने उस तरह से रंगमंच का सफ़र शुरू हुआ। उसके अलावा मेरे घर पे मेरे पिताजी जो थे वो बिज़नेस करते थे उनका, और माताजी को थोड़ा बहुत कला प्रेमी थी, वो गाती गुनगुनाती हैं, मगर कोई एज ए करियर इसको आ, मैं अडॉप्ट करूँ किसी भी आर्ट फॉर्म को, तो उधर इतना एक्सेप्टेड नहीं था।
जी।
इवन दूर दराज में भी रिश्तेदारों में कोई इस इस तरफ था नहीं। फिल्में, अच्छा हमारे समाज में बहुत बड़ी विडम्बना है कि फिल्में देखते सब हैं, घर पे भी इंजॉय करें करते हैं, फिल्में देखते हैं, टीवी भी देखेंगे, मगर अगर घर से कोई बच्चा फिल्मों में जाने के लिए बात करता है या टीवी में जाने के लिए बात करता है तो बहुत डर जाते हैं कि कुछ लोगों को बहुत ख़राब लगता है।
जी। जी बिल्कुल।
पहले ज़माने में तो बहुत ही बुरा माना जाता था। तो वही एक आम जैसा इंडियन हाउस होल्ड होता है और एक मिडिल क्लास फैमिली में जो मेंटालिटी होती है, तो उनके हिसाब से भी ठीक होता है कि भाई कोई अपना टेक्निकल डिग्री वगैरह कर ली जाए तो करियर सेफ हो जाए।
जी।
मगर मज़ा ही नहीं आ रहा था, मज़ा आ रहा था रंगमंच करने में।
जी।
तो रंगमंच के साथ साथ फिर आपका फिल्म मेकिंग सीखने का और सिनेमेटोग्राफी और डायरेक्शन, और चूँकि स्क्रीन प्ले राइटिंग मैं सीख कर आया था, पढ़ कर आया था, मेरी पोइट्री में दिलचस्पी हुआ करती थी पहले, बहुत बचपन से।
जी।
तो कविताएं पढ़ता था मैं, हिंदी कविताएं, उर्दू पोइट्री से बहुत बाद में इंट्रोड्यूस हुआ क्योंकि स्कूल में हिंदी और इंग्लिश की कविताएं ज़्यादा होती थी तो मैं पढ़ डाला करता था। पहले दिन ही जिस दिन किताबें आती थी मैं उस दिन लिटरेचर की सारी किताबें उसी दिन ख़त्म कर देता था। तो वो था। फिर मैंने राइटिंग का डिप्लोमा ज्वाइन किया, तो फिर उसमें स्क्रीन प्ले राइटिंग का एक सेगमेंट था कि फ़िल्मों के लिए कैसे लिखा जाए, जो आप स्क्रिप्ट लिखते हैं उसमें स्क्रीन प्ले लिखते हैं वो कैसे स्ट्रक्चराइज़ किया जाए। तो फिर उसके बाद फिर थिएटर की बहुत रंग, इसकी आपकी नाटकों की बहुत स्क्रिप्टें पढ़ी थी हमने, अपनी वही अपना लिटरेचर पढ़ने का शौक़ था तो फिर नाटक करना भी शुरू कर दिए।
जी। जी।
जैसे धीरे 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 करके सिलसिला शुरू हुआ।
ये अमान जी, यही हम जानना चाहते हैं, जैसे कि आपने रंगमंच की बात की, आप फिल्में भी बनाते हैं, एक्टिंग के क्षेत्र में हैं, तो ये कास्टिंग या रंगमंच और फिल्म, ये किस तरह से हम इसे समझ सकते हैं इन चीज़ों को?
हम्म।
रंगमंच क्या है?
रंगमंच जिसको आम बोलचाल की भाषा में थिएटर बोला जाता है, और थिएटर के बारे में ऐसा कहा जाता है, जो नाट्यशास्त्र है उसमें भी जैसा कि वर्णन है, और अगर आप यूरोपियन या पश्चिमी जो सभ्यता में जो थिएटर का उल्लेख मिलता है कि जहाँ से शुरू होता है, तो कहते हैं कि रंगमंच तब से है जब से मानव जाति है।
जी। जी।
और आप बहुत कहीं भी रंगमंच नाटक खेला जा सकता है, कहीं भी कुछ किया जा सकता है। तो ये एक तो बहुत पुरानी विधा है। दूसरा, रंगमंच जो एक आपके अंदर जो एक हार्मोनल एड्रेनलिन रश होता है आपने सामने बैठे लोगों के सामने परफॉर्म करने का, वो उसका कोई, उसकी कोई बराबरी नहीं है।
जी।
फिल्में उसके बराबरी नहीं कर सकती मेरे हिसाब से, मतलब ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है।
तो <clears throat> रंगमंच बेसिकली वही है कि आप थिएटर पर लोगों के सामने परफॉर्म करते हैं, उसके बहुत सारे अलग अलग रूप हैं। लोग सड़क के किनारे नुक्कड़ भी कर सकते हैं, लोग सोलो लुकी भी कर सकते हैं कि वो अकेले सोलो परफॉर्म कर रहे हैं, लोग डुएट कर सकते हैं, पूरा ग्रुप के साथ कोई नाटक खेला जा सकता है, बहुत शानदार ऑडिटोरियम में खेला जा सकता है, बहुत बीहड़ गाँव के किसी कोने में जाके खेला जा सकता है।
जी।
तो फ्लेक्सिबिलिटी इतनी सारी है कि अगर कोई भी करना चाहे, अगर आपको बैठे बैठे मन करे कि मैं एक कहानी कहूँगा और आप सड़क पे खड़े हो जाइए और कहना शुरू कर दीजिए, तो दर्शक आने लगेंगे आपकी तरफ।
जी। जी। अमान जी, ये जो कास्टिंग डायरेक्टर हैं, ये कास्टिंग से भी हम समझना चाहते हैं, ये आखिरकार क्या होती है फिल्मों में, इसका क्या, इसे किस चीज़ को कहते हैं कास्टिंग, एक सामान्य रूप से हम जानना चाहते हैं।
देखिए, कास्टिंग जो है, अगर मैं आपको एक लाइन में बताऊं तो फिल्मों के लिए, फिल्मों में की जो पटकथा है, जो स्क्रिप्ट है, उसमें जो किरदार लिखे हैं, उसके लिए रेलेवेंट एक्टर ढूंढना, मतलब आ, कि जिस तरीके का किरदार डायरेक्टर ने या राइटर ने इमेजिन किया है, उस तरीके का दिखने वाला और अच्छा परफॉर्मर, और उस तरीके से बहुत सारे लोगों में से वो लोग छांटना जो उस फिल्म के उन किरदारों में सबसे सही फिट होते हो, उसको कहते हैं कास्टिंग।
जी बिल्कुल। जी।
अब पहले के ज़माने में क्या होता था, बेसिक मतलब मैं आज भी ये इस बात पे पूरा यकीन रखता हूँ कि जो फिल्म का डायरेक्टर है वो सबसे अच्छी कास्टिंग कर सकता है, क्योंकि और पहले वही हुआ हुआ भी करता था।
बिल्कुल।
पिछले 10 साल या 15 सालों से आप कह लें सिनेमा जगत में ये बदलाव आया है कि एक अलग डिपार्टमेंट निकल के आया, कास्टिंग।
जी।
और क्योंकि लोगों की भीड़ बहुत बढ़ गई, हम लोग डिजिटलाइज हो गए। पहले तो एक्टर्स जाते थे वहाँ पे जाके अपने प्रिंटेड पोर्टफोलियो छोड़कर आ जाते थे डायरेक्टर के पास।
जी बिल्कुल।
अब डायरेक्टर के पास ऑलरेडी इतने सारे काम होते हैं कि उसको जब फिल्मों का प्री प्री प्रोडक्शन चल रहा है तो उसको स्क्रिप्ट पे भी देखना है, उसको बाकी क्रू को भी हायर करना है। अब उसमें से इतने सारे एक्टरों में छटनी करने का समय उसको नहीं लगता। और प्लस एक एक्सपर्टीज़ भी है कि अगर हम किसी का फ़ोटो देख रहे हैं या किसी का एक परफॉर्मेंस देख के उसको जज नहीं कर सकते कि पूरी फिल्म में ऐसे ही इतने अच्छे तरीके से काम कर सकता है।
जी।
तो उसके लिए अलग से कुछ लोग रखे जाते हैं, कास्टिंग डायरेक्टर हायर किया जाता है, कास्टिंग एसोसिएट्स होते हैं, उनकी पूरी टीम होती है।
जी।
तो वो अलग अलग जगह जाके जिस जहाँ की कहानी है, क्योंकि अब आप देखेंगे सिनेमा में कहानियाँ बहुत रियलिस्टिक बनने लगी हैं।
जी।
पहले की तरह नहीं कि मतलब देश के किसी कोने का कोई आदमी है और उसको हमने किसी साउथ इंडियन को हमने पहाड़ की कहानी में रख दिया, ठीक है, तो उसकी भाषा, एक्सेंट, उससे वो वो नहीं होता, मैच नहीं होता।
बिल्कुल।
अब हर चीज़ बहुत धार कोर मिला मिला के करी जाती है। तो कास्टिंग वाले क्या करते हैं, वो बहुत सारे लोगों को टेस्ट करते हैं, उनकी प्रोफाइल्स देखते हैं, फिर उनको उसमें से इंट्रोडक्शंस उनके लिए जाते हैं, वीडियो इंट्रोडक्शंस, उसमें देखते हैं कैसा बोल चाल रहा है, आवाज़ कैसी है, हाव भाव कैसे हैं, उसके बिहाफ पे कुछ लोगों को छांटते हैं, फिर उनको स्क्रिप्ट का एक टुकड़ा देके उनका ऑडिशन किया जाता है।
जी।
उस ऑडिशन के हिसाब से फिर कुछ लोग शॉर्टलिस्ट किए जाते हैं, पाँच दस लोग शॉर्टलिस्ट करके फिर डायरेक्टर को दिखाए जाते हैं कि सर हमने बहुत सारे लोगों में से ये लोग निकाले हैं, अब इसमें आपको जो पसंद हो आप फिल्म में ले लीजिए।
जी। अमान जी, आप युवा हैं और इस क्षेत्र में काफ़ी आपने काम किया है, आप अभी काम भी कर रहे हैं, तो आपने कब ये समझा या सोचा कि मुझे इसी क्षेत्र में जाना है और इसी में अपने करियर को बनाना है और इस तरह की फिल्मों का में कार्य करना है, एक्टिंग करनी है, ड्रामा करना है, थिएटर करना है, इन सब चीज़ों के बारे में कब आपने सोचा?
देखिए, मेरा ये मानना है कि जो कलाकार होता है उसकी कोई भी कला हो, चाहे वो म्यूजिशियन हो, पेंटर है, एक्टर है या राइटर है, कुछ भी करता है वो, वो उसके अंदर ऊपर वाले ने उसको डाल के भेजा होता है कुछ ना कुछ, और वो ना वो कुछ रेजिस्टेंस उसका अपने आप से रहता है अगर उसको माहौल नहीं।
जी बिल्कुल। बिल्कुल।
मैं ऐसे माहौल से आता हूँ जहाँ पे दूर दराज तक मैंने अपने स्कूल टाइम में कहीं जाके ऐसा कन्वेंशनल थिएटर नहीं देखा, जबकि वहाँ पे भारतेंदु नाट्य अकेडमी है, मगर ऐसा माहौल ही नहीं था, कोई आसपास करता ही नहीं था, जानता ही नहीं था। तो मुझे अब मुझे जो पढ़ने को मिलता था, मेरे को साहित्य पढ़ने को मिलता था तो मैं पढ़ता था, मैं बहुत कनेक्ट कर पाता था।
जी।
तो मुझे समझ में ही नहीं आ रहा था कि मैं पढ़ तो साइंस रहा हूँ, मैं मैथमेटिक्स पढ़ रहा हूँ, ठीक है।
जी। बिल्कुल।
तो एक टाइम तक जब सबका प्रेशर रहता है स्कूल टाइम में, तब तक तो आप करते जाते हो, करते जाते हो प्रेशर में। जब थोड़ा थोड़ा सा ना आप अडल्ट होने लगते हो और आपको लगने लगता है कि यार आपका खुद का दिमाग एक्टिवेट होने लगता है, तो अपना आपका इंटेलेक्चुअल जो है वो जन्म लेने लगता है, इंटेलेक्ट आपका जन्म लेने लगता है।
बिल्कुल।
तो आपको समझ में आता है कि यार कुछ तो गड़बड़ चल रही है।
जी।
तो वो लग रहा था कि ये कुछ और कर सकता हूँ जो इससे बेहतर कर, कर लूँगा।
बिल्कुल, और हुनर पहचानने की ज़रूरत है और आजकल यही चल रहा है कि हम जो बच्चा आ रहे हैं या युवा लोग हैं वो अपने अंदर के हुनर को पहचानें और फिर उसी क्षेत्र में करें तो वो बहुत अच्छा कर सकते हैं।
हाँ। हम्म।
अमान जी, प्रेरणा स्रोत आपके कौन थे, ये हम जानना चाहें।
देखिए, मैं आ, मेरे इनिशियल प्रेरणा स्रोत जो थे वो आ, मुझे लगता है कि ज़्यादातर कवि रहे हैं, ठीक है, आ, जैसे दुष्यंत कुमार रहे हैं और प्रेमचंद रहे हैं।
जी।
मैंने इन लोगों को बहुत पढ़ा और मैं आ, कभी भी अंग्रेज़ी साहित्य से अपने आप को कनेक्ट नहीं कर पाया, बहुत फ्रैंकली बोलूँगा, क्योंकि उसमें मेरे गांव की, मेरे शहरों की, मेरे लोगों की कोई जिक्र ही नहीं होता है।
जी। जी। बिल्कुल, अपनी माटी से जो प्यार होता है।
हाँ, नहीं होता है।
जी।
बहुत सारे लोग हैं जो हम लोग बहुत सारी गोष्ठियाँ करते हैं, मतलब बहुत ओपन माइक्स और पोएट्री, पोएट्स की एक कम्युनिटी होती है, वहाँ पे बहुत सारे लोग आते हैं जो बोलते हैं कि हम लोगों ने, हम तो इंग्लिश पढ़ते हैं उसमें।
बिल्कुल।
मुझे नहीं समझ में आया, मतलब मैं कोई, मैं पुराने शहर में पैदा हुआ हूँ जहाँ पुराना कल्चर है, ठीक है, जहाँ जुड़े मिट्टी से जुड़े हुए लोग हैं। मुझे आज तक उसमें ना अपना घर पड़ोस दिखा अंग्रेज़ी कविताओं में। बहुत अच्छी कविताएं हैं, उनके अपने परिदृश्य के हिसाब से बहुत अच्छी हैं, मगर तो मेरे हिंदी साहित्य से जुड़े हुए कवि जो रहे और जो लेखक रहे, जो कहानीकार रहे, वो मेरे ज़्यादा प्रिय रहे हमेशा से।
जी।
तो मैं हमेशा सोचता था कि यार इतना इतना विजनरी और इतनी अच्छी इमेज क्रिएट कर सकता है कोई आपके दिमाग में सिर्फ पन्ने पे लिखी हुई चीज़ों से। उसके बाद अगर आप सिनेमा में बात करेंगे तो एक्टर्स जो थे, जैसे मुझे फिल्म मेकर के तौर पे सत्यजीत रे बहुत अ, मैं उनका बहुत बड़ा फ़ैन रहा हूँ।
जी।
और उसके अलावा जो अगर एक्टर्स की बात करें तो मुझे ओमपुरी बहुत पसंद आते हैं। मतलब लोगों को बड़ी ऑड चॉइस लगती है, मगर मुझे बहुत कमाल के एक्टर लगते थे वो।
बिल्कुल। बिल्कुल, और ड्रामा और थिएटर से भी वो जुड़े रहे और आगे आए।
हाँ, वो ओमपुरी थे, इरफान थे।
जी। जी।
आज के डेट में मेरे को मनोज वाजपेयी भारत के सर्वश्रेष्ठ अभिनेता लगते हैं, मतलब ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है।
जी। जी।
उसके अलावा बाहर की फ़िल्में भी देखी, क्योंकि हम लोग जब सिनेमा की ट्रेनिंग करते हैं, पढ़ा पढ़ते हैं तो हमें वो भी देखते हैं, क्योंकि टेक्निकली वो लोग हमसे बहुत आगे हैं। ये एक्सेप्ट करने में कोई वो शर्म नहीं होनी चाहिए। हालांकि अब जो नई पीढ़ियाँ आ रही हैं फिल्म मेकर्स की और सिनेमाटोग्राफर्स की, वो कमाल के लोग हैं, वो वर्ल्ड क्लास सिनेमा बना रहे हैं। लेकिन जब हम लोग का दौर था, जब हम लोग देख रहे थे, सुन रहे थे, पढ़ रहे थे, तो हम लोग बाहर की फ़िल्में देखते थे, कोरियन, पर्शियन और यूरोपियन सिनेमा देखते थे और हॉलीवुड भी देखते थे।
जी।
तो उधर अल पचीनो होते थे, उधर और भी बहुत सारे रिनाउंड एक्टर हैं हॉलीवुड के, उन लोगों को भी ऑब्जर्व करते थे। तो अगर आप बोलेंगे कोई एक प्रेरणा स्रोत रहा है तो ऐसा नहीं है, सबसे कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ सीखते आए हैं।
बिल्कुल। कुछ ना कुछ आपने हासिल किया और सीखा है।
जी जी जी।
जी। अमान जी, अ, हम फिल्मों के बारे में, ड्रामा के बारे में, रंगमंच के बारे में बातचीत करेंगे। इससे, इससे पहले हम जानना चाहेंगे कि आपने देखा होगा कि किस तरह से आ, कुछ चीज़ें होती हैं जो रुचि होती है वो बहुत ज़रूरी होती है। हर व्यक्ति की अलग-अलग क्षेत्रों में रुचि होती है अपने हिसाब से।
हम्म।
तो आपकी रुचि किन-किन चीज़ों में है? क्योंकि आज जो कार्यक्रम है ये हमारा जीवन शैली कार्यक्रम है और लाइफ स्टाइल से जुड़ा हुआ है।
हम्म।
इसमें हम अलग-अलग विषयों पर बातचीत तो करते ही हैं, तो रुचि के बारे में आप बताएं, आपकी रुचि के क्षेत्र में, निश्चित रूप से इस क्षेत्र में है, लेकिन इसके अलावा।
देखिए, सारी जितनी मेरी रुचि थी मैंने उनको तो प्रोफेशन बना लिया।
जी। बिल्कुल।
और मैं प्रोफेशन को प्रोफेशन तब बोलता हूँ जब वो काम करने के कोई आपको पैसे दे।
जी।
तो <laughs> मैंने लगभग हर काम करने के जो मेरा पैशन हुआ करता था, लोगों ने मुझे पैसे दिए हैं, इसका मतलब मैं मेरे को थोड़ा बहुत आता होगा। बट उसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे मुझे खाना बनाना पसंद है।
जी।
और उसके अलावा मुझे पतंग उड़ाना बहुत पसंद था।
बिल्कुल।
हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा सीरियसली लेते हैं पतंगबाजी को, जब मैं जहाँ पे मेरा बचपन गुजरा है तो वो था।
जी।
उसके अलावा मुझे फ़ोटोग्राफी बहुत पसंद है।
जी।
और पहाड़ों पे, पहाड़ों से अलग तरह का थोड़ा प्यार है, तो पहाड़ों पे कहीं अकेले घूमने जाना वो मुझे अच्छा लगता है।
जी। बिल्कुल।
हम लोग इवन अब तो काम बहुत ज़्यादा रहता है, वरना पहले आए दिनों हम लोग एक तंबू उठा के और कहीं पहाड़ पे पड़े रहते थे अपना कुछ।
जी। बिल्कुल, और यही तो जीवन शैली है, यही तो लाइफस्टाइल है। अ, अमान जी, आपने कौन-कौन सी ऐसी फ़िल्में हैं जिन पे आपने काम किया है और आपके दिल को वो फ़िल्में छुई हैं, बहुत ज़्यादा करीब आपके दिल के रहे हैं जब आप इन फ़िल्मों में काम कर रहे थे?
देखिए, एक बहुत पहले हम लोगों ने एक फ़िल्म करी थी जो अभी तक जो शायद रिलीज़ नहीं हो पाई, और उस वक्त मैं 2015 में मुंबई शिफ्ट हो चुका था। तो वहाँ पे हमें एक फ़िल्म मिली थी, उसका नाम था रामलीला ऑफ पंपापुर, और इत्तेफाक से उसका शूट जो था वो टिहरी के पास जो चंबा जो जगह पड़ती है वहाँ पे था, उत्तराखंड में ही आया मैं वापस पलट के।
वाह! उत्तराखंड की। जी।
तो वहाँ पे उसमें बड़े सीनियर एक्टर्स थे, उसमें राजेश विवेक जी थे, एनएसडी पास आउट बहुत रिनाउंड हस्ती थे, गुलशन ग्रोवर थे, सीमा विश्वास मैम थी। वो बहुत ही सुंदर एक पहाड़ की कहानी थी और उसको जो डायरेक्ट कर रहे थे वो एक कन्नड़ डायरेक्टर थे और वो पहाड़ की कहानी डायरेक्ट कर रहे थे।
जी। जी।
वो बहुत सुंदर कहानी थी। तो वो फिल्म मेरे दिल के बहुत करीब है। उसमें यहाँ के देहरादून के और उत्तराखंड के भी कुछ कलाकार थे, बाकी और लोग अवसर मिला था।
युवाओं को भी अवसर इसमें मिला। जी।
तो उसमें मैं एज एन एक्टर काम कर रहा था और वो फिल्म अनफॉर्चुनेटली उसके कंप्लीट होने के बाद उसके कुछ पार्ट्स बच गए थे, तो उसमें बाद में किसी कारणों से वो पूरी नहीं हो सकी। तो अगर बात करेंगे तो वो फिल्म थी जो अब आप लोग देख नहीं सकते। उसके बाद मेरे को जो टिपिकल बॉलीवुड सिनेमा है उसमें एक्टिंग करने में कोई ख़ास रुचि नहीं रही कभी, क्योंकि मैं रंगमंच वाला आदमी था और मैं बहुत सेलेक्टिव सी चीज़ें एक्सपेक्ट करता था एज एन एक्टर कि मुझे कुछ ठीक मिले, कुछ चैलेंजिंग मिले तो करा जाए। आ, उसके बाद मैंने केदारनाथ में कुछ काम किया था। तो मैं जिस फिल्म में भी काम करता हूँ उस फिल्म की कुछ ना कुछ कंट्रोवर्सी हो जाती है, पता नहीं।
जी।
तो केदारनाथ में हमने काम किया था, तो केदारनाथ में भी कुछ कंट्रोवर्सीज चली, वो फिल्म थोड़ी लटकी, ये हुआ वो हुआ।
ये सब कुछ ही आपको सिखाने और आपके सीखने से अगर आप जोड़ें तो ज़्यादा जी।
हाँ, उसके बाद फाइनली अभी कश्मीर फाइल्स में मुझे कास्टिंग करने का मौका मिला।
जी।
जब वो फिल्म शूट होने आई तो हम लोग को अंदाज़ा नहीं था कि उस फिल्म वो इतनी बड़ी हिट होगी या इतने ज़्यादा उसका चर्चा होगा। तो मैं कश्मीर फाइल की कास्टिंग का मुझे ज़िम्मेदारी मिली और क्योंकि बहुत ज़्यादा फेसेस उसमें कश्मीरी दिखाने थे और हमारे उत्तराखंड में जो है सब लोग उतने ही खूबसूरत होते हैं जितने कश्मीर के लोग, तो चैलेंज ये था कि ज़्यादा से ज़्यादा हम लोगों को पहाड़ी परिदृश्य के लोग लेने हैं, क्योंकि कश्मीर में शूट नहीं कर सकते तो हम लोग पहाड़ में ही शूट करेंगे और पहाड़ी पृष्ठभूमि के लोगों को उसमें काम दिया जाएगा।
बिल्कुल। जी।
तो हम लोग ने बहुत सारे उसमें एक्टर जो है वो कास्ट किए। उसमें फिर जो डायरेक्ट डायरेक्टर थे उन्होंने मुझे एक रोल ऑफ़र किया कि आप ये वाला करेंगे क्या? तो मैंने कहा कोशिश करके देख लेते हैं। तो उसमें फिर जो अनुपम खेर जो उसमें सेंट्रल कैरेक्टर है उनके बेटे का करण पंडित का कैरेक्टर मैंने किया। तो उस उसके बाद वो फिल्म बहुत बहुचर्चित हो गई, लोगों ने देखा, लोगों ने पहचाना काम को भी एज एन एक्टर, क्योंकि कास्टिंग में मेरी प्रोफाइल पहले से बहुत लंबी, मैं उसमें लगातार काम कर रहा था, ठीक है।
जी। जी। बिल्कुल। जी।
बट पर्दे के आगे और पर्दे के पीछे पीछे काम करने वालों को लोग ऐसे ज़्यादा पहचानते नहीं हैं, अंदर अंदर के लोग पहचानते हैं। तो वो अब वो फिल्म करी तो वो भी, बट उसको कंट्रोवर्सी का पॉजिटिव रिस्पांस मिला और फिल्म बहुत अच्छी है, उसमें कोई डाउट नहीं है।
जी।
फिल्म आपका एस्थेटिकली बहुत अच्छी है और आपका फिल्म अगर फिल्म मेकिंग के पर्सपेक्टिव से देखें और आर्टिस्टिक पर्सपेक्टिव से देखें तो बहुत अच्छी फिल्म बनाई है। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो आप करते हैं। अभी मैंने एक इंडिपेंडेंट फिल्म करी है, जयपुर में उसका शूट था, मंज़र करके, उसमें मैंने मैं लीड एज ए लीड कर रहा हूँ, ओ टी टी पे रिलीज़ होगी।
जी।
बट बहुत कुछ फिल्में ऐसी होती हैं जो आप करते हैं लेकिन आपको बहुत ज़्यादा पसंद नहीं आती हैं। कुछ होती हैं जो जिसकी आप इज्जत भी करते हैं कि हाँ मैंने इसका काम इसमें काम किया तो मैं इस फिल्म की इज्जत कर पाऊँगा क्योंकि ये सच में अच्छी बनाई गई।
जी। जी।
तो उन फिल्मों में अगर आप बोलेंगे कि सबसे ज़्यादा अगर मैं किसी से कनेक्टेड था तो वो मेरी पहली फिल्म थी जो जो है बदकिस्मती से बाहर नहीं आ पाई।
जी।
उसमें बहुत सारे लोगों की बहुत मेहनत थी।
लेकिन ऐसा होता है कि हम मैंने अभी जैसे बात भी की कि सीखने और सिखाने की उम्र हमेशा चलती रहती है और आते हैं, एक्सपीरियंस ही मिलता है, अनुभव ही मिलता है किसी चीज़ को सीखने से। सो जो फ़िल्म है, ड्रामा है या रंगमंच है, तो इसमें क्या अंतर है फ़िल्म का, ड्रामा का और थिएटर जो ये चीज़ें होती हैं? ये आम प्रश्न है हर किसी के मन में रहता है कि वो फ़िल्मों में जाए या ड्रामा करे या स्टेज आर्टिस्ट बन जाए, तो क्या अ, इसमें अंतर आपको लगता है इन चीज़ों में?
देखिए, एक सच्चाई ये है कि थिएटर में करियर बहुत सेलेक्टिव जगहों पर ही मिलेगा।
जी। जी।
अगर आप रंगमंच, अगर आप थिएटर से जुड़े हुए अच्छे इंस्टीट्यूशंस जैसे कि नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा है, भारतीय नाट्य अकेडमी है, और अब तो कई सारे खुल रहे हैं, मध्य प्रदेश स्कूल ऑफ ड्रामा है, ऐसे किसी इंस्टीट्यूशन में सेलेक्ट होते हैं और उसको seriously as a career pursue करते हैं रंगकर्म को, रंगमंच को, तो आगे जाकर आपकी करियर की सेफ्टी हो सकती है, क्योंकि कुछ नहीं होगा आपका तो आप कहीं पे पढ़ाओगे, ठीक है।
जी। बिल्कुल।
और चूँकि ये इस, इस सब्जेक्ट को पढ़ाने वाले और क्वालिफाइड लोग बहुत कम हैं, तो उसमें आपका कोई ऐसा खास कंपटीशन का चांस भी नहीं है। बट प्रॉब्लम यह है कि जो लोग थिएटर करने जाते हैं उनका अब अब की जनरेशन में उनका टारगेट होता है कि फ़िल्मों में जाना है।
बिल्कुल।
तो जब भी वो एकदम फ्रेशर उठ के आते हैं, उनको कुछ बेसिक्स नहीं पता होते हैं, वो कहीं ऑडिशन देने जाते हैं या किसी से बात करते हैं तो उनको बोल दिया जाता है कि आप थिएटर करके आओ।
जी।
तो वो थिएटर करने इसलिए जाते हैं क्योंकि उन्हें फ़िल्मों में जाना है।
बिल्कुल।
बट बहुत सारे लोग ऐसे थे, जैसे पहले के दिनों में, पह, इससे एक दशक पहले अगर आप जाइए तो आप देखेंगे कि जितने लोगों ने थिएटर में एनएसडी से ग्रेजुएट हुए, बहुत सारे लोग, उनमें मतलब बहुत सारे नब्बे प्रतिशत लोग ऐसे हैं जिन्होंने रंगमंच ही किया जीवन भर।
जी।
वो उन्होंने जाना पसंद नहीं किया सिनेमा में और उससे कमाई भी करी, कमाया भी, ऐसा नहीं है कि नहीं कमाया। सवाल ये पैदा होता है कि आप चाहते क्या हो, मतलब है ना।
बिल्कुल।
थिएटर को कहते हैं हम लोग कि एक्टर्स मीडियम है, क्योंकि वहाँ पे एक्टर ही ड्राइव करता है पूरा प्ले।
जी।
फिल्मों को हम लोग बोलते हैं कि ये डायरेक्टर्स मीडियम है, इसमें जो अगर डायरेक्टर अच्छा है तो अच्छी फिल्म बनाएगा, एक्टर कितना भी अच्छा उससे फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है।
जी। जी।
थिएटर एक्टर्स मीडियम है। तो मुझे नहीं लगता कि आजकल एज अ करियर कोई थिएटर में ज़िंदगी भर थिएटर करना चाहता है। उसका कारण भी यही है।
लेकिन करियर को सँवारने के लिए और अपने को निखारने के लिए थिएटर ज़रूरी है।
हाँ, वो एक अ, अगर आपको फ़िल्मों अगर आपको एक्टर बनना है, अभी तो थिएटर भी बहुत रियलिस्टिक होता है, ठीक है।
जी। जी।
अगर आपको एक्टर बनना है तो आपको, मुझे लगता है कि थिएटर में कुछ वक्त गुजारना चाहिए, क्योंकि जो हार्डकोर ट्रेनिंग होती है, जो लोहा उठाने वाली ट्रेनिंग होती है, वो आपकी थिएटर में हो पाएगी, ठीक है।
जी। जी।
क्योंकि जब आप लोगों के सामने आधा आधा एक एक घंटे खड़े होके बात करोगे, जहाँ पे कट का ऑप्शन नहीं होगा, ठीक है, वहाँ पे आप संवाद करोगे, डायलॉग्स बोलोगे, एक्टिंग करोगे, तब जाके आप निखर के बाहर आओगे, तब वो वो चीज़ें होंगी।
जी। जी।
और दूसरा आपने जो उस फिल्मों की बात करी, फिल्मों में डायरेक्टली टीवी, आपका टीवी और सिनेमा और आजकल वेब सीरीज़ भी आ गई है, तो टीवी एक्टिंग के लिए एफटीआईआई पुणे में कोर्सेज हैं, मगर उन सब के लिए एनएसडी हो, एफटीआई, उन सब के लिए सब जितने लोग भी अगर मेरी बात सुनेंगे जिनको एक्टिंग करनी है आगे, उन सब के लिए एक चीज़ कॉमन है कि आपको एटलीस्ट ग्रेजुएट होना पड़ेगा।
जी। जी। बिल्कुल। ठीक है।
तो ऐसा नहीं कि आप स्कूल से निकले और आपको लगा कि मुझे एक्टिंग सीखनी है तो आपने पढ़ाई लिखाई छोड़ दी और आप चले गए।
जी।
क्योंकि हम ये मानते हैं कि एक एक्टर को बेसिक नॉलेज दुनिया की, अपने सब्जेक्ट की, उसके दिमाग का एक सर्टेन जो है वो खुले हुए होने चाहिए पार्ट्स, है ना, वो इतना एजुकेटेड होना चाहिए।
बिल्कुल, क्योंकि ये जो फ़िल्में होती हैं वो मार्गदर्शक की भूमिका भी अदा करते हैं हमारे जीवन में।
बिल्कुल
जो कास्टिंग का विषय जिससे आप जुड़े हुए हैं, फ़िल्मों में कास्टिंग किस तरह से की जाती है अमान जी, ये हमें अ, बताएँ, हमारे दर्शकों को भी बताएँ और जो युवा इसमें जाना चाहते हैं ताकि उन्हें ये पता रहे कि फ़िल्मों में कास्टिंग किस तरह से की जाती है।
बिल्कुल। आ, अच्छा सवाल है, मैं आपको पूरा प्रोसेस बताता हूँ।
जो लोग ट्रेंड हैं और या ट्रेंड नहीं भी हैं, वो उनको लगता है कि वो ऑडिशन के लिए तैयार हैं, तो कास्टिंग ऐसे होती है कि पहले जब स्क्रिप्ट वगैरह बन जाती है फिल्म की, सब लोग डिसाइड हो जाते हैं, तो जो अगर कोई बहुत बड़ा सेलिब्रिटी स्टार कास्ट है तो वो यूजुअली प्रोड्यूसर डायरेक्टर आपस में डिसाइड कर लेते हैं।
जी। जी। जी।
कुछ कई कई दफ़ा ऐसा होता है कि डायरेक्टर कहता है कि मुझे किसी न्यू कमर को लॉन्च करना है या मुझे कोई नया चेहरा लॉन्च करना है, तब उसको ढूंढते हैं कास्टिंग वाले लीड के लिए। उसके अलावा लीड के साथ और जो पैरेलल लीड्स हैं या जो प्राइमरी कास्ट है फिल्म की, जो पूरी फिल्म में चलती है, सेकेंडरी कास्ट है जो कुछ सीन्स में आते हैं, काम करते हैं, वो ऐसे लेके नीचे तक कैटेगरी, बड़े रोल से लेके छोटे-छोटे रोल तक की पूरी कैटेगरी का स्क्रिप्ट से एक सारे किरदारों की एक लिस्ट बनाई जाती है, उनका स्पेसिफिकेशन लिखा जाता है, कितनी उम्र का चाहिए, कैसा रंग, कैसा कद, कैसा दिखने वाला, कैसी भाषा बोलता हो, उसका पूरा एक डिस्क्रिप्शन ब्यौरा तैयार किया जाता है और वो कास्टिंग की टीम को दे दिया जाता है।
जो फिल्म की डिमांड है उसको लेकर के ये जो सिलेक्शन जी।
हाँ, ऑब्वियसली फिल्म की डिमांड को, फिल्म की डिमांड को लेके कि इस इस तरह अगर कोई बहुत ही मेट्रो सिटी की कहानी है तो उसमें उस तरह के चेहरे होंगे, कोई गांव की, अभी हम लोग ने नेटफ्लिक्स की एक सीरीज़ करी है गन्स एंड गुलाब्स, तो राजन डी के जिन्होंने द फैमिली मैन भी बनाई थी वो उसके डायरेक्टर हैं, काफ़ी बड़ी सीरीज़ करी, तो उसमें क्या था, उन्होंने 1990 दिखाया था।
जी। जी।
1990 दिखाया था, तो वो दौर था जब संजय दत्त लोग होते थे और उनके बड़े-बड़े बाल होते थे, और वो कोई फिक्शन है बट कोई यूपी जैसी जगह है तो बड़े-बड़े बाल वाले लोगों को ढूंढना है, सारे मतलब जो भीड़ में भी खड़े होने हैं उनके भी बाल लंबे होने चाहिए और थोड़े वैसे से गुंडे टाइप के लोग होने चाहिए, है ना, उनके कॉस्ट्यूम्स वैसे होने चाहिए।
जी।
तो ये कितना बड़ा चैलेंज हो जाता है कि आपको एक दिन में अगर आपको आपके जूनियर एक्टर्स जो आते हैं वो तक आपको वैसे चाहिए।
जी।
अब यहाँ पे जिस टाइम वो शूट हो रही है पिछले साल, उस टाइम यहाँ पे फैशन चल रहा है कि लोगों के बाल इधर साइड से छोटे हैं, यंग लोगों के।
जी। जी।
आपने देखा होगा क्रू कट का फैशन चलता है, चल आज भी लोग कटाते हैं वैसे बाल।
बिल्कुल।
तो ये कास्टिंग वालों के ये चैलेंजेस होते हैं।
अच्छा, क्या-क्या खूबियाँ होनी चाहिए एक अच्छे अभिनेता में और अभिनेत्री में आपके अनुसार, जो आप देखते हैं, ताकि जो युवा हैं, जो यंगस्टर्स हैं, जो अपने को तैयार कर रहे हैं इस क्षेत्र में आने के लिए, वो अपने को तैयार कर सके, तो खूबियाँ क्या होनी चाहिए इनमें?
देखिए, खूबियाँ सबसे पहली चीज़ तो ये है कि आप बहुत आप सेंसिबल हों, आप इंटेलिजेंट होना बहुत ज़रूरी है एक्टर को, क्योंकि बहुत सारे लोग कहते हैं बहुत टैलेंटेड है मगर थोड़ा बेवकूफ़ है, लोग बेवकूफ़ बना देते हैं, ऐसा वो नहीं चलेगा।
जी। जी।
आपको इंटेलिजेंट होना चाहिए, अटेंटिव होना चाहिए, ठीक है, कि क्योंकि जब तक आप इंटेलिजेंट नहीं होगे आप समझ नहीं पाओगे कोई क्या कहना चाह रहा है, ठीक है। उसके अलावा जब आप इंटेलिजेंट हो गए और फिर आपको जब आप क्राफ्ट सीखोगे या आप पहले से ही टैलेंटेड हो तो आपके ऑलरेडी आपका आधा काम हो जाता है, ठीक है।
जी।
जब आप तैयार हो हर तरीके से, मेंटली, फिजिकली, ठीक है, आप ट्रेंड हो, उसके बाद सबसे बड़ा चैलेंज, क्योंकि ऐसे बहुत सारे लोग हैं, उसके बाद सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि आप काम कैसे ढूंढोगे।
जी।
तो काम ढूंढने के लिए सही अप्रोच बहुत ज़रूरी है।
जी बिल्कुल।
आप लोगों, मतलब एक्टर को हम लोग बोलते हैं कि अपने आप को सेल करना पड़ता है, वो सेल्फ सेल्समैन होता है।
जी।
तो आपको, आप किसी कास्टिंग वाले से मिलते हैं, आप किसी डायरेक्टर से मिलते हैं, जहाँ से भी मिलते हैं, तो आप लोगों से कैसे मिलते हैं, कैसे उनकी बताई हुई चीज़ों को ग्रैब करते हैं, कैसे उस पर रिस्पॉन्ड करते हैं, तो वो जो अप्रोच है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। सिर्फ टैलेंट से काम नहीं चलता, क्योंकि आप बहुत टैलेंटेड हैं और आप थोड़े ईगोइस्टिक हैं कि अरे मैं तो बहुत टैलेंटेड हूँ, मैं क्या किसी से बात करूँगा।
जी बिल्कुल। जी। सर्वगुण संपन्नता इसमें बहुत ज़रूरी है, सर्वगुण होना ज़रूरी है।
हाँ हाँ, बहुत ज़रूरी है जी।
सर, आप हमारे स्टूडियो में आए, आपने रंगमंच और फिल्मों से संबंधित बातें हमारे साथ में की और हमें आशा है कि इसके माध्यम से हमारे व्यूअर्स काफ़ी कुछ जान पाए होंगे कास्टिंग के बारे में, फिल्म मेकिंग के बारे में। आपका यहाँ पर आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you so much.
तो दर्शकों, ये था आज का हमारा कार्यक्रम जिसमें आज हमने रंगमंच और फिल्मों के निर्माण, उसके महत्व के बारे में बातचीत की। हमें आशा है कि आपको हमारे कार्यक्रम ज़रूर पसंद आया होगा। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।